नमस्कार किसान भाईयों किसान खेति ग्यान चैनल में सभी किसान भाईयों का स्वाकत है आज का हमारा विसे है जो गेहूं 50-55 दिन पलस की हो गी है उसमें मंदुस्ती के लिए कौन सा सप्रे करें तो सभी किसान भाईयों से अन्रोध है किसान खेति ग्यान चैनल को सब्सक्र करें राइब परेक्त करें के ऌर हमें बताएं हमें आपने क्या यूजिया था क्या रिजल्ल्ट मिलां आज हम यूज कर रहे हैं यह को इत को आश्क मिल यह को फकॉट minder पॉर का लुसी दुपर के उसके मुकाबले एक अखरा यह वह काम करते pork कि टोपी कोता है बार गलूसी बढ़ात यह देखो है अमीस का प्रीोग कर रहे हैं अपने केत में यह देखो कि किया हमने इसका होल बनाया और यह हम इसका यूज कर रहे हैं यह स्प्रे कर रहे है तो किसान भायों मेरा सेन रोद है कि सप्रे करेंना कम से कम 110 liter पलस पानी कम से कम तो 200 liter में भी नहीं कर सकते हैं तो 110 liter पानी होना चाहिए कोगि जब तक द्वाई पूरी गूलेगी नहीं तो असर करेंगी नहीं और यह ग्यों हमारे अब लगवग पच्पन शप्पन दिन की हो चुकी है और अब हमने इसमें और यह मंदूसी खड़ी है बिल्कुल देख निजदिक से दिखाता हम यह देखो पीले-पीले आपको दिखाई दे रहे होंगे मंदूसी के पोदे पीले-पीले तो आज कब इसे तो किसान भाई यह है कि आज हम प्रयोग कर रहे हैं इसकर जट दखाएंगा आपको दस दिन के बाद दस दिन बाद देखते हैं क्या काम करती है इफको एमसी काता है यह 260 रुपे पर पैकेट मिला है इफको के इंदर पर मिल जाएगा आपको यह और वैसे कहीं किसान ने इसका पहली बार यूज किया था बता रहे थे रिजल्ट अच्छा है लेकिन वही बात है कि यह कम से कम किसान बाइओ अगले अपते इसका रिजल्ट दिखाएंगे हैं हपते या दस दिन के बाद इसका रिजल्ट दिखाएंगे आपको आज सफड़े कर रहे हैं तो किसान वायो दूबारा बता दूआ नियुका उपको कम से कम 180 L प्लस फानी में सफड़े करें कम से कम 200 L तो होने चाहिए और उसफड़े कर रहे और दूसरा यह 45 प्लस की गयूं में तो इसी का परियोग करें तोपिक का, सिंजन्टा की टोपिक ले ले ले, बाहर का लुसी फर ले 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 और या फिर इफकोगा ये, इफकोगा आपकी बार देखते हैं, यूज करके का सरजल्ट मिलता है, तो अगले अपते दिखाते हैं किसान भाई योस का रजल्ट आपको, धन्यवाद, किसान खेति जान चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमंट करें, शेयर करें